नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना वीब न्यूज चेनल सुप्रीम पावर हंटर करते हैं शुरुआत आज की प्रमुख खबरों से खबर मध्यप्रदेश के बालग हट जीले के लांजी से फिल्मे स्टाइल में हत्या करने वाले जीजा साली को आजीवन कारवाज शडियंद्र पुर्वक खट्या के मामले में एक आरूपी और उसकी साली को आरूप सिद्ध होने पर कोट ने आजीवन कारवास की सजा सुनाई वो 10-10 हजार के अर्थदंड से दंडित किया फिल्मे स्टाइल में हत्या की साजिश रच कर अपनी सालिक के साथ मिलकर पतनी को मौत के घाड उतारा था बालगहट के लांजी में फिल्मे स्टाइल में हुई हत्या के मामले में जीजा साली को आज कोट में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई वह तीन साल के स्रम कारावास की सजा भी सुनाई गई है तो वहीं 10-10 अजार के अर्थदंड से दंडित भी किया बतादे की पिछले साल 12 जुलाई 2018 को मुरतिका वंदना मुर्कुटे के पती विरेंद्र ने लांजी थाने में जाकर गुमसूदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी और वहाँ फरार हो गया था इस मामले में SDM ने जाँच की जाँच के दोरान पाया की आमगा और ओड में खेत में स्थित एक गढढ़ा खुदा हुआ था और उसी गढ़े के पास एक चपल और चूडी के टुकड़े भी पड़े मिले जिस से SDM को शक हुआ और उन्होंने गढ़ा खुदा तो पाया की उस गढ़े में वंदना का शओ था शओ को बाहर निकाल कर FSL टीम के द्वारा पर इक्छन कराया गया और जाँच की गई वहीं अग्यात आरोपी के खिलाव 302-201 धारा के तहत मामला दर्ज किया गया जीला अभियोजन अधिकारी ने बताया की वंदना की बहन जोती और वंदना के पती विरेंदर का फ्रेम संबंद था जिसके चलते आरोपी विरेंदर उसकी साली जोती ने वंदना को मौत के घाट उतार दिया था पुलिस ने शक होने पर जब जोती से पूछ ताज की तो जोती ने अपनी ही बहन को अपने जीजा के साथ गला घोट कर हत्या करना कबूल किया फिल्मे स्टाइल में की गई हत्या के लिए विरेंदर ने सड्यंत्र रचा और कुछ लोगों को लालच दिया था कि खेत में बहुत सारा धन गड़ा हुआ है जिसे खोद कर निकाला जा सकता है और उसने खेत में गड़ा खोदा पर गड़ा खोदने पर कुछ नहीं मिला तो विरेंदर ने सबसे कहा कि मुझे लगता है यहाँ नहीं है ऐसा कहकर सब को वहां से वापस ले गया और रात में पत्नी की हत्याकर अंधेरे में ही उसे गढ़े में अपनी साली के साथ मिलकर वंदना को दफना दिया था सुप्रीम भाट लांजी से सुप्रीम पावर हंटर न्यूस ब्यूरो की रिपोर्ट सराज एक आजीवन कारवास के सज़े हुई क्या है मामला मामला यह था कि थाना लांजी में दिनांग बारा साथ अठारा को एक बंदना उर्फ अंजना मुर्कुटे के गुमने की रिपोर्ट दर्ज हुई थी बंदना जो है अपने पती विरेंद के साथ रह रही थी और विवाहित पतनी थी उसकी इसने विरेंद ने एक योजना है वो भी साथ में थी और अंजना को इन लोगों ने गले में विजली प्रेश के वायर से दवा करके और हत्या कर दिया था हत्या करने के बाद यह इस चक्कर में थे कि कैसे लास को छिपाया जाए चुकि घर के अंदर की घटना थी तो इन्होंने दो चार लेवरों को गुल हुआ